Hello student, I am Jyoti Jha, welcome to NCERT the mind. तो आज मैं आपको पढ़ाने जा रही हूँ class 6 की Social and Political Life-1, chapter 1 Understanding Diversity. तो बच्चों, हमने अभी तक में Understanding Diversity में बहुत सारे चीज़ पढ़े। अभी तक में हमने Part-1, Part-2, इस तरह से Part-5 तक आपको पढ़ाया, छोटे-छोटे शॉर्ट में कि आप इससे अच्छी तरीके से सीख पाएँ। आज मैं आपको Part-6 पढ़ाऊंगी जो कि लास्ट पार्ट होगा अभी तक का, और इसके आगे मैं आपको क्वेश्चन आंसर बता दूंगी जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैं डाल दूंगी, आप वहां से भी देख सकते हैं और सारे पार्ट आप वहां से भी निकाल के पढ़ सकते हैं। तो बच्चों, अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक कीजिए, बेल आइकन भी ज़रूर दबा दीजिए ताकि मेरे हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए पढ़ना शुरू करते हैं। तो हमने Part-5 में जो पिछला पढ़ा था उसमें हमने केरला और लद्दाख के बारे में पढ़ा था, बहुत सारे चीज़। अब हम लद्दाख और केरला के ज्योग्राफिकल फीचर्स के बारे में जानेंगे। तो चलिए पढ़ना शुरू करते हैं। देखिए, while Kerala and Ladakh are quite different in terms of their geographical features, the history of both region has seen similar cultural influences. Both regions were influenced by Chinese and Arab traders. It was the geography of Kerala which allowed for the cultivation of spices and the special geographical location of Ladakh and its wool that drew traders to these regions. Thus, history and geography are often tied in the cultural life of a region. तो जबकि केरला और लद्दाख ज्योग्राफिकल फीचर्स के मामले में काफ़ी अलग है, दोनों रीजन्स के हिस्ट्री सेम संस्कृति को प्रभावित करते हैं। दोनों रीजन्स चाइनीज़ और अरब ट्रेडर्स को प्रभावित किए। केरला का ज्योग्राफी स्पाइसेस की खेती अलाउड करता है और लद्दाख का स्पेशल ज्योग्राफिकल लोकेशन ऊल को अलाउड करता है। हिस्ट्री और ज्योग्राफी एक रीजन का संस्कृति को अक्सर बांधे रखता है। अब देखिए आगे, the influence of diverse cultures is not merely a thing of the past. Our present lives are all about moving from place to place for work, and with each move our cultural traditions and way of life slowly become part of the new place we are in. Similarly, in our one neighborhoods, we live close to people from several communities. Are our Daily lives are about the ways in which we do things together and hear stories about each other's lives, customs and traditions. तो विविध संस्कृतियों का प्रभाव केवल अतीत की बात नहीं है। हम लोगों का प्रेजेंट लाइफ में हम इधर से उधर काम के लिए घूमते हैं और अपने ट्रेडिशंस के साथ अपनी लाइफ को स्लोली नए जगह का एक पार्ट बना लेती है। जहाँ हम रहते हैं उसी तरह हम अपने पड़ोस में अलग-अलग कम्युनिटीज़ से आए से क्लोज रहते हैं। हमारे डेली लाइफ्स में हम सारे काम साथ-साथ करते हैं और एक दूसरे के लाइफ्स, कस्टम और ट्रेडिशंस की कहानी सुनते हैं। तो चलिए बच्चों, अब आगे हम पढ़ेंगे यूनिटी इन Diversity. देखिए ये क्या है, यूनिटी इन Diversity. तो अब हम इसके बारे में पढ़ेंगे। यूनि-, यूनिटी इन Diversity क्या है, एकता में विविधता। अब हम इसके बारे में पढ़ते हैं। India's diversity has always been recognized as a sources, source of its strength. When the British ruled India, women and men from different cultural, re-, religious and regional backgrounds came together to oppose them. India's freedoms movement and thousands of people of different backgrounds in it. They worked together to decide joint actions. They went to jail together and they found different ways to oppose the British interest. Interestingly, the British thought they could divide Indians because they were so different and then continue to rule them. But the people snowed, showed how they could be different and yet be united in their battle against the British. तो अब देखिए क्या होता है कि भारत का विविधता हमेशा भारत की स्ट्रेंथ का सोच है। जब ब्रिटिश इंडिया पे राज किया करते थे उस समय आदमी और औरत जो अलग-अलग सांस्कृतिक, धर्म और क्षेत्र बैकग्राउंड से एक साथ आए और उनका विरोध किया। इंडिया के फ्रीडम मूवमेंट में हज़ारों पीपल्स जो अलग-अलग बैकग्राउंड से थे वो सब एक साथ काम किए, एक साथ जेल भी गए और ब्रिटिश के खिलाफ अलग-अलग तरीक़ों से विरोध किया। ब्रिटिश ने सोचा इंडिया को क्यों ना अलग कर दिया जाए, क्योंकि वो एक दूसरे से अलग हैं और तब हम उनके ऊपर राज करेंगे। लेकिन लोगों ने दिखाया कि वो अलग लेकिन लोगों ने ये दिखाया कि वो अलग हैं, फिर भी ब्रिटिश के खिलाफ लड़ाई में एक हैं। तो देखिए बच्चों, अब आपका ये कुछ लाइंस हैं, इसे मैं पढ़ती हूँ। Don't forget the days of blood, O friend, in the midst of your happiness remember to shed a tear for us. The hunter has torn away every single flower. Do plant a flower in the desert garden, dear friend. Having fallen to bullets, we slept in Jallianwala Bagh. Do light a lamp on this lonely grave, O friend. The blood of Hindus and Muslims flows together today. Do soak your robe in this river of blood, dear friends. Some rot in jail while others lie in their graves. Do shed a few tears from them, O friend. Indian People's Treat Treaty Association. तो अब देखिए, अब आगे पढ़ते हैं। This songs, ये जो है बच्चों, ये एक सॉन्ग्स है। This song was sung after the Jallianwala Bagh massacre in Amritsar, in which a British general opened fire on a large group of unarmed, unarmed peaceful people, killing many and wandering, wounding many and wounding even more. Men and women, Hindus, Sikhs and Muslim, rich and poor had gathered to protest against the British. This song was composed and sung to honor the memory of those brave people. इस गाने को जालियांवाला बाग में नरसंहार के बाद गाया गया था। एक ब्रिटिश जनरल ने आग लगा दी उन पे जिनके पास हथियार नहीं था या वो निहत्थे थे। कई लोग शांतिपूर्ण मर गए और बहुत सारे घायल भी हो गए। आदमी और औरत, हिंदू, सिख और मुस्लिम, अमीर और गरीब एक साथ आए ब्रिटिश से विरोध के लिए। इस गाने को उन बहादुर आदमी के याद में गाया गया था।
अब देखिए, songs and symbols that emerged during the freedom struggle serve as a constant reminder of our country's rich traditions of respect for diversity. Do you know the story of the Indian flag? It was used as a symbol of protest against the British by people everywhere. तो जो गाने और सिंबल्स फ्रीडम स्ट्रगल में यूज़ किए गए थे वो आज भी डाइवर्सिटी के रिस्पेक्ट के रिच ट्रेडिशंस में याद किया जाता है। क्या आपने इंडियन फ्लैग की कहानी सुनी है? ये एक सिंबल की तरह ब्रिटिश के खिलाफ विरोध करने के काम आया था। In his book The Discovery of India, Jawaharlal Nehru says that Indian unity is not something imposed from the outside but rather it was something deeper and within its fold. The widest tolerance of belief and custom was practiced and every variety acknowledged and even encouraged. It was Nehru who coined the phrase unity in diversity to describe the country. उनके बुक में द डिस्कवरी ऑफ इंडिया में जवाहरलाल नेहरू ने कहा, इंडिया की यूनिटी बाहर से थोपा हुआ नहीं है, बल्कि यह कुछ गहरा था और इसकी तह में विश्वास और रिवाज की व्यापक सहिष्णुता का अभ्यास किया गया और हर किस्म को स्वीकार किया गया और प्रोत्साहित किया गया। वो नेहरू ही थे जिन्होंने ये मुहावरा को गढ़ा, यूनिटी इन डाइवर्सिटी। तो बच्चों, अब आपका ये चैप्टर ख़त्म हो चुका है, तो आपको समझ में तो आया होगा। अगर आपको कहीं समझ में नहीं आया तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिए और मुझसे पूछिए और मैं आपको ज़रूर बताऊंगी। और, और एक बार मैं फिर से बताती हूँ आपको, अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरे आगे के वीडियोस को देखते रहिए और दूसरे को भी बताते रहिए, पढ़ाते रहिए और अच्छे से सीखिए। और मैं अब इसके आगे मैं आपको क्वेश्चन आंसर्स बता दूंगी, आप उसे भी याद कीजिए। चलिए बच्चों, तब तक के लिए bye, take care, thanks to watch my video.